हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल veterinary study में। और दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी, इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करने वाले हैं, काउंसलिंग एंड रीकाउंसलिंग के बारे में। दोस्तों, अपनी जो मनपसंद की जो कॉलेज आपने चूज़ की थी फर्स्ट नंबर, उसमें एडमिशन लेने के लिए और कॉलेज चेंज करने के बारे में आज हम इस वीडियो में पूरी जानकारी से बात करेंगे कि रिकाउंसलिंग कैसे करवानी है, या फिर दोस्तों कल और आज आपने रिकाउंसलिंग के लिए आपने फॉर्म लगाया होगा तो अब वो रिकाउंसलिंग कैसे होगी और किस प्रकार से आपको कॉलेज चेंज होगा, कैसे मिलेगा, और इसकी जो सूचना है रिकाउंसलिंग की सूचना के आपको कॉलेज कौन सा मिला है, रिकाउंसलिंग हुई या नहीं हुई, जिसमें आपका कौन सा कॉलेज आपको मिला है वापस, इसकी जो सूचना है वो आपको कैसे पता होगा कि रिकाउंसलिंग में अपना नंबर वापस आया कि नहीं नहीं आया, कॉलेज चेंज हुआ कि नहीं हुआ। तो इस प्रकार से रिकाउंसलिंग के बारे में आज हम इस वीडियो में डिटेल से पूरी जानकारी के बारे में बात करेंगे। मैं आपको इसकी पूरी जानकारी बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखना, और जो साथी अभी तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े वो भी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करके हमारे चैनल से जुड़ जाए। वेटरनरी से जुड़ी सभी तरह की जानकारी आपको हमारे चैनल से के माध्यम veterinary study से मिलती रहेगी। और दोस्तों, जो भी आपका डाउट्स, कंफ्यूजन जो भी हो, सवाल जो भी हो, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए जो डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दे रखी है उसको यूज़ करके आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में भी जुड़ सकते हैं, जिससे आपको सीधे ही डायरेक्ट जो भी सूचना होती है वो आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों, बात करते हैं अब मेन मुद्दे की कि जो रिकाउंसलिंग है वो जिसमें आपने फॉर्म लगाया होगा तो अब वो कैसे होगी। तो दोस्तों, जो रिकाउंसलिंग है वो अपनी जो कॉलेज है वो चेंज करने के लिए होती है। तो आपको जो कॉलेज है वो कैसे अलॉट होगी, तो जैसे कि माना कि दोस्तों आपने टोटल पचास कॉलेज भरी है और जिनमें से आपने जो दस नंबर के आपने जो कॉलेज भरी थी वो आपको मिली है, दस नंबर वाली आपको माना कि कॉलेज मिली है और वो आप कॉलेज चेंज करना चाहते हो तो आपको जो दस नंबर से जो नीचे वाली कॉलेज है उनमें आपको एडमिशन नहीं मिलेगा, चाहे वो गवर्नमेंट हो या फिर प्राइवेट हो। अगर आपने दस नंबर की जो कॉलेज के नीचे जो भी कॉलेज भरी है उनमें से आपको कोई भी कॉलेज प्राप्त नहीं होगी। लेकिन जो ऊपर ही कॉलेज हैं, जो दस नंबर से जो ऊपर की कॉलेज है वो आपको अलॉट होगी।
जैसे कि आपने एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर से लेकर नौ नंबर तक की जितनी भी कॉलेज भरी है उनमें से आपको कोई सी भी एक कॉलेज मिल सकती है। अब आपको उन दस में दस के ऊपर जो नौ कॉलेज है उनमें से कौन सी कॉलेज मिलती है ये वापस जो सेकंड काउंसलिंग होती है उसी में पता चलेगा। जो रिकाउंसलिंग होगी सेकंड काउंसलिंग के साथ में उससे पता चलेगा कि आपको कौन सी कॉलेज अलॉट हुई है। तो दोस्तों इस प्रकार से तो आपको जो कॉलेज है वो आपको चेंज होगी और इस प्रकार आपको वो कॉलेज मिलेगी। और दोस्तों जो रिकाउंसलिंग है अब इसकी जो सूचना है वो आप तक कैसे पहुंचेगी या फिर आपको इसकी जो सूचना है वो कैसे मिलेगी, तो दोस्तों जिस प्रकार से फर्स्ट काउंसलिंग हुई है उसी प्रकार से जो सेकंड काउंसलिंग होती है उसी के साथ में रिकाउंसलिंग होती है। जो सेकंड काउंसलिंग होती है उसी के साथ में रिकाउंसलिंग होती है, जिनमें मेरिट बेस और परसेंट बेस के अनुसार से आपको वापस जो कॉलेज है वो चेंज करके आपको अलॉट कर दी जाती है। और इसकी जो सूचना है वो आपको सेकंड काउंसलिंग के साथ में मिलेगी। जो सेकंड काउंसलिंग होती है उसी के साथ में आपकी रिकाउंसलिंग के फॉर्म भी वापस लगते हैं और आपको कॉलेज चेंज हो जाती है, आपको कॉलेज दूसरी मिल जाती है। तो सेकंड काउंसलिंग की जो सूचना है वो फर्स्ट काउंसलिंग की तरह आपको एडवर्टाइजमेंट या फिर अखबारी सूचना न्यूज़ से आपको और rajuvas की वेबसाइट के माध्यम से आपको जो इन्फॉर्मेशन लेटर है उसके माध्यम से आपको मिल जाएगी। सेकंड काउंसलिंग की जो सूचना है वो उसी के साथ में आपके रिकाउंसलिंग भी होगी, जिनमें आपको कॉलेज चेंज की इन्फॉर्मेशन मिलेगी और आपको जो स्टूडेंट लॉगिन है वहाँ पर अपना आईडी पासवर्ड डालकर लॉगिन करके वापस आपको अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना है। तो आपका अगर कॉलेज चेंज होगी तो आपको अलॉटमेंट लेटर दूसरा डाउनलोड हो जाएगा। अगर नहीं होता है तो आपको उसी जो पुराना अलॉटमेंट लेटर है वही आपको डाउनलोड हो जाएगा। अगर किसी विद्यार्थी की सेकंड लिस्ट में भी नंबर नहीं आता है तो आपको किसी भी प्रकार का कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा और आपको बोल दिया जाएगा कि वेट फॉर नेक्स्ट काउंसलिंग। तो इस प्रकार से आपकी रिकाउंसलिंग होगी ही और आपको कॉलेज अलॉट होगी। जो कॉलेज आपने चूज़ की है उसके ऊपर की कॉलेज जो आपको अलॉट की जाएगी, जिस नंबर की कॉलेज आपको मिली है उसके ऊपर जितनी भी कॉलेज है, चाहे वो दस हो पाँच हो, जो आपने भरी है उसके अनुसार आपको कॉलेज मिलेगी। अगर आपको कोई कॉलेज नहीं मिलती है तो आप कोई वहीं पर जो पुराना एडमिशन है जो आपने अभी लिया है वही रहेगा।
और वहीं पर आपको अपनी स्टडी करनी है। और अगर दोस्तों रिकाउंसलिंग में अगर आपका कॉलेज चेंज हो जाता है तो आपको जो रिकाउंसलिंग के द्वारा जो दूसरा कॉलेज अलॉट हुआ है तो उसमें भी आपको इसी तरह से जाके एडमिशन लेना है। और दोस्तों जहाँ से आपने एडमिशन लिया है उस कॉलेज में आपको वापस जाना है और वहाँ से अपने डॉक्यूमेंट्स और जो अपनी फ़ीस है वो पूरी पूरी लेकर और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो अब भी आपने वहाँ पर जमा करवाए है वहाँ पर एप्लीकेशन लिख कर उनको देकर वो डॉक्यूमेंट्स और जो अपनी फ़ीस है वो लेकर जो आप जिस कॉलेज में आपके नंबर आया है वहाँ पर जाकर इसी तरह से आपको एडमिशन लेना है और जितनी फ़ीस है उतनी देनी है। तो इस प्रकार से आपकी रिकाउंसलिंग होगी और इस तरह से आपके कॉलेज अलॉट होगी और इस तरह से आपको एडमिशन लेना है और आपको अखबार न्यूज़ के द्वारा आपको इसकी सूचना इस तरह से मिल जाएगी। तो दोस्तों आपको अगर और किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना और आशा करूंगा कि आपको हमारी ये जानकारी रिकाउंसलिंग की अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। धन्यवाद।